हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप अपना पोर्टफोलियो का जो वैल्यू है उसे सेफ गार्ड कर सकते हैं इस वॉलेटाइल मार्केट में। जैसा कि आप जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, मार्केट साइडवेज चल रहा है। यहाँ पे अगर आप इस वीडियो में देखेंगे तो नीचे की तरफ एक रेंज पकड़ा हुआ है 16,800, 16,900 और ऊपर में 18,200। ये जो 1400 का रेंज है उसमें ही निफ्टी ट्रेड कर रहा है। नवंबर से लेके आज फरवरी हो गया, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, सो चार महीने से इसी रेंज में ट्रेड कर रहा है। अगर आपका पोर्टफोलियो साइज़ सपोज़ पाँच लाख है या बीस लाख है या पचास लाख है तो उसमें जब भी करेक्शन आता है मार्केट में काफ़ी ज़्यादा करेक्शन देखने को मिलता होगा आपके पोर्टफोलियो में। तो ऐसे टाइम पे आप क्या कर सकते हैं जिससे जो आपको पोर्टफोलियो लॉस दिख रहा है वो कवर हो जाए और मार्केट करेक्शन से आपको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़े। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे कॉल ऑप्शन बेचने की या पुट ऑप्शन बेचने की। अब वो कैसे होगा, कितना उसमें रिस्क है, उसके बारे में इस वीडियो में बात करूँगा। सो यहाँ पे जैसा मैंने यहाँ पे रेंज एक देख रहा हूँ 16,800 और ऊपर में 18,200 के आसपास का रेंज है जहाँ पे निफ्टी ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे ये ऊपर वाला जो चार्ट है दिस इज़ निफ्टी 50 और नीचे वाला जो चार्ट है दिस इज़ 18,000 का call option for March expiry, thirty first March का जो एक्सपायरी होगा उसका ये कॉल ऑप्शन है जिसका प्रीमियम अभी 191 चल रहा है। सो, आपको करना क्या है उसके बारे में बात करते हैं। जनवरी में अगर आप ये देखेंगे 775 से लेके 800 के आसपास गया था इसका प्रीमियम, तब मार्केट ने भी अच्छा खासा reversal दिखाया था, 18,300 तक गया था, फिर वापस नीचे आ गया। सो, ऐसे टाइम पे या इतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेना, तो इस पॉइंट पे हम बात करते हैं। मार्केट काफ़ी अच्छा अपसाइड दिया, 16,900 से जंप करके 17,800 तक गया। उस पॉइंट पे अगर आपको लगता है कि यहाँ से मार्केट वापस नीचे की तरफ आ सकता है तो उस टाइम पे जो प्रीमियम चल रहा था दैट इज़ 423, 400 के हिसाब से समझ हम सैंपल लेते हैं 400 के हिसाब से। 400 पे आपने ये वाला जो ऑप्शन है इसे सेल कर दिया, आपने बाई नहीं किया है, आपने सेल किया है, यानी कि 400 का जो प्रीमियम है वो आपको पूरा मिलना चाहिए। अगर मार्च एक्सपायरी तक निफ्टी का जो ये स्ट्राइक प्राइस है 18,000, निफ्टी अगर 18,000 के नीचे बंद होता है तो 400 इंटू फिफ्टी जो लॉट साइज़ है वो पूरा आपको मिलेगा, यानी कि 20,000 रुपीज़ आपको स्ट्रेट प्रॉफिट होगा और आपका पोर्टफोलियो जो है उसमें कुछ करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये ऑप्शन सेल करने के लिए आपको मार्जिन की रिक्वायरमेंट होती है, तो आपका जो पोर्टफोलियो वैल्यू है उसे आप प्लेज कर सकते हैं एंड उस प्लेज के अगेंस्ट में आपको मार्जिन मिल जाएगा एंड आपको एक्स्ट्रा पैसा डालने की भी ज़रूरत नहीं है।
अगर आपके demat account में ये चीज़ अवेलेबल नहीं है प्लेज करने की, तो लिंक में Angel broking का एक अकाउंट ओपनिंग लिंक है, उस पर जाके आप Angel broking का अकाउंट ओपन कर सकते हैं एंड वहाँ पे ये फैसिलिटी अवेलेबल है जिसमें कि आप अपना स्टॉक प्लेज कर सकते हैं एंड मार्जिन आपको मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे सपोज़ आपने बेच दिया चार सौ चार सौ रुपये में ये कॉल आपने सेल कर दिया। अब क्या हो सकता है मैक्सिमम और क्या हो सकता है मिनिमम, उसके बारे में बात करते हैं। सपोज़ एक्सपायरी के दिन निफ्टी चले गया अट्ठारह हज़ार एक सौ, तो जो प्रीमियम होगा वो होगा हंड्रेड रुपीज़। आपने बेचा है चार सौ में और आपको ख़रीदना पड़ेगा सौ रुपये में, तो भी आपको तीन सौ रुपये का प्रॉफिट होता है, तीन सौ रुपया इंटू फिफ्टी। सिमिलरली 18,200 पे क्लोज होता है तो 200 का प्रॉफिट होगा। 18,400 पे अगर क्लोज होता है तो आपको नो प्रॉफिट नो लॉस होगा। लेकिन 18,400 के ऊपर अगर 18,500 पे क्लोजिंग देता है तो आपको सौ रुपया इंटू फिफ्टी, सौ पॉइंट्स इंटू फिफ्टी यानी कि पाँच हज़ार का लॉस हो सकता है। लेकिन ऑन द अदर हैंड आपका जो पोर्टफोलियो है उसका वैल्यू काफ़ी ज़्यादा ग्रो होगा अगर निफ्टी 18,500 पे जाता है। ये चीज़ समझने की ज़रूरत है। 17,500 से 18,500 अगर निफ्टी जाता है तो आपका पोर्टफोलियो वैल्यू काफ़ी अच्छा बढ़ेगा, कम से कम 10% से 15% तक बढ़ सकता है। और उसके सामने आपको जो लॉस हो रहा है वो सिर्फ फाइव थाउजेंड रुपीज़ है या जितना भी प्रीमियम बढ़ता है, बट हायर चांसेस है कि ये प्रीमियम आपको पूरा मिलेगा, क्योंकि जो ट्रेंड चला रहा है निफ्टी का उसमें ज़्यादा अपसाइड देखने को नहीं मिल रहा है, काफ़ी वोलेटाइल है, करेक्शन काफ़ी ज़्यादा है, सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है। सो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, अगर नाइनटीन थाउजेंड भी चले जाता है तो भी आपका जो लॉस है that is six hundred into fifty, that is thirty thousand rupees. But आपका अगर पचास लाख का पोर्टफोलियो है या बीस लाख का पोर्टफोलियो है तो आपको पोर्टफोलियो में ही कम से कम चार से पाँच लाख का प्रॉफिट हो जाएगा। और उसी जगह पे अगर मार्केट ऊपर नहीं जाता है तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ आपका प्रॉफिट पोर्टफोलियो में ऐड हो जाएगा, आप ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ अर्न कर सकते हैं। उसी जगह पे अगर आप चाहें तो चार लॉट भी ले सकते हैं। अगर चार लॉट आप लेते हैं तो एटी थाउजेंड का प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं। इसमें मार्जिन काफ़ी ज़्यादा लगता है, सो आप अपना स्टॉक प्लेज कर सकते हैं एंड उसके अगेंस्ट में मार्जिन ले सकते हैं। देखने में काफ़ी सिंपल लगता है और काफ़ी लोग बोलते होंगे कि अंडर राइटिंग बहुत ज़्यादा रिस्की भी है, बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं, बट बहुत सेफ़ है। आप कभी भी चाहिए तो एग्जिट ले सकते हैं, कभी भी एंट्री ले सकते हैं। सो ये मत सोचिए कि आपने अगर इसे सेल कर दिया तो आप बाई कब करेंगे, ऊपर चले गया तो क्या होगा। आपको वेट करना है एक्सपायरी तक।
प्रीमियम ऑटोमेटिकली ड्रॉप होते होने लगेगा and you can make good money. So इस एग्जांपल में 400 में अगर मैं सेल करता हूँ और मार्च एंड में 18,000 के नीचे अगर क्लोज होता है तो पूरा का पूरा 20,000 मेरा प्रॉफिट है। उसी जगह अगर 18,000 के ऊपर क्लोज होता है, 18,000 से 18,400 के बीच में, तो भी मैं प्रॉफिट में रहूँगा। और अगर 18,400 के ऊपर जाता है तो थोड़ा लॉस हो सकता है, लेकिन मेरा जो पोर्टफोलियो वैल्यू है वो इंटैक्ट रहेगा एंड वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो करेगा। सो ये स्ट्रैटेजी में थोड़ा आप रिसर्च कर सकते हैं एंड ट्राई कीजिए, इम्प्लीमेंट कीजिए, काफ़ी अच्छा स्ट्रैटेजी है। अच्छा खासा प्रॉफिट आपको हो सकता है इस स्ट्रैटेजी से और आपका जो पोर्टफोलियो है उसमें भी कुछ छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी सिंपल है। अंडर राइटिंग करनी है, ऊपर में जब मार्केट ऊपर जाता है तब कॉल ऑप्शन बेचना है। Similarly on the other hand आप पुट भी सेल कर सकते हैं। जब मार्केट नीचे की तरफ जाता है तो पुट ऑप्शंस का प्राइस बढ़ जाएगा, प्रीमियम बढ़ जाएगा, तब आप उसे वहाँ पे सेल कीजिए एंड अगर मार्केट ऊपर आता है तो वहाँ पे आप उसे बाई कीजिए। Thanks for watching this video. Please do subscribe for regular updates.